दोस्तों नमस्कार। polytechnic entrance exam या polytechnic प्रवेश परीक्षा 2024 का अगर आप फॉर्म भरने जा रहे हैं और आपने पूरी तैयारी कर ली है फॉर्म भरने का, तो आपको हो जाना चाहिए बिल्कुल तैयार, क्योंकि फॉर्म भरते समय अगर आप करते हैं ये तीन गलतियां तो आपका भरा हुआ फॉर्म हो जाएगा रिजेक्ट। वो तीन गलतियां क्या हैं जिन पर आपको देना है बहुत ज़्यादा फोकस, उसको मैं बताने वाला हूं वीडियो में आपको आगे। तो दोस्तों मैं आपका दोस्त Saurabh ojha आपका स्वागत करता हूं आपके अपने प्यारे परिवार LEARNING DAY पर। और दोस्तों आप कंप्लीट तैयारी polytechnic प्रवेश परीक्षा 2024 के लिए इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। पूरी तैयारी करवाई जाएगी LEARNING DAY के इसी YouTube channel पर बिल्कुल फ्री में, आपसे किसी तरीके का कोई पेमेंट नहीं लिया जाएगा। आप रेगुलरिटी से डेली लाइव क्लास के माध्यम से हमारे साथ जुड़ सकते हैं और क्लास का एंजॉयमेंट लेकर के आप अपनी तैयारी को बहुत स्ट्रांग बना सकते हैं। तो आइए दोस्तों, अब हम बताने जा रहे हैं आपको वो तीन पॉइंट जिन पॉइंट को आपको रखना होगा बहुत अच्छे से ध्यान। दोस्तों मैंने सरकारी रिजल्ट पर सर्च किया जहां पर आपको फॉर्म दिखता है, वहीं पर फॉर्म भरते टाइम आपको नीचे तीन या चार इंस्ट्रक्शन मिलेंगे। उन्हीं तीन या चार इंस्ट्रक्शन में से जो तीन इंस्ट्रक्शन सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है उसको मैं आपको विथ प्रूफ दिखा रहा हूं। आप भी सरकारी रिजल्ट ओपन करके jeecup polytechnic ओपन करके इसको चेक कर सकते हैं। पहला इंस्ट्रक्शन क्या कहता है कि फोटो इंस्ट्रक्शन, फोटो के बारे में इंस्ट्रक्शन आपका क्या कह रहा, upload colour passport size photo. हमेशा आपको जो फोटो अपलोड करती करनी है वो कलर साइज की पासपोर्ट फोटो होनी चाहिए और जो आपकी फोटो है वो तीन महीने से पुरानी नहीं होनी चाहिए। दोस्तों अगर आप black and white photo upload करते हैं या फिर तीन महीने से ज़्यादा पुरानी फोटो अपलोड करते हैं तब आपका फॉर्म रिजेक्ट हो सकता है। हाँ जी, बिल्कुल सही सुना आपने कि फोटो के कारण आपका जो फॉर्म है polytechnic entrance exam 2024 का वो रिजेक्ट हो सकता है। फोटो आपको कलर फोटो अपलोड करनी है और करंट की आप, आप कह सकते हैं कि पिछले तीन महीने की कभी, कभी भी की आपको पासपोर्ट साइज फोटो अपलोड करनी है। दूसरा इंस्ट्रक्शन क्या कहता है कि आपको जो थंब आपका इंप्रेशन होना चाहिए वो लेफ्ट का थंब इंप्रेशन होना चाहिए। बहुत बार बच्चे क्या करते हैं, जल्दबाजी में राइट का थंब इंप्रेशन लगा देते हैं। तो अगर आप राइट का थंब इंप्रेशन लगाएंगे तो ये दो की दोनों चीज़ें प्राइवेसी और सिक्योरिटी को बनाने के लिए, सिक्योरिटी को स्ट्रांग करने के लिए हैं, तो आपका फॉर्म इस कंडीशन में भी दोस्तों रिजेक्ट हो जाएगा। बिल्कुल आपको ध्यान रखना है। तीसरी चीज़ आपको जो बता रही है, फिर से मैं उसके पहले आपको बताऊंगा कि LEARNING DAY को आपको ज़रूर सब्सक्राइब करना चाहिए, क्योंकि polytechnic entrance exam 2024 और IERT 2024 की हम करवा रहे हैं बिल्कुल फ्री में तैयारी। डेली क्लास आप देख सकते हैं लाइव, सारी के सारे क्लास शेड्यूल्ड हैं, आप शेड्यूल्ड टाइम पर ज़रूर जुड़ें, बहुत अच्छी क्लास देखें और 2023 के बच्चों की तरह आप भी top college government polytechnic Lucknow जी, आपका लखनऊ का कॉलेज, कानपुर का कॉलेज, गाजियाबाद का कॉलेज, ऐसे तमाम कॉलेजों में आप एडमिशन पा सकते हैं। पूरी तैयारी, हर एक चीज़ बिल्कुल फ्री में। आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक, WhatsApp ग्रुप का लिंक और Instagram का ग्रुप का लिंक आपको मिल जाएगा। आप ज़रूर ज्वाइन कर लें और अपनी कोई भी क्वेरी होती है तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर भी पाएंगे, वहां से आप पूछ सकते हैं।
जो दोस्तों तीसरा इंस्ट्रक्शन कहता है वो सिग्नेचर का बताता है और सिग्नेचर के बारे में बोर्ड ने सीधे सीधे कहा है कि सिग्नेचर आपका कैपिटल लेटर में नहीं होना चाहिए। अगर कैपिटल लेटर में आपका सिग्नेचर रहता है तो फिर आपको बोर्ड फिर से रिजेक्ट कर देगा। जैसे मेरा नाम Saurabh ojha है, अगर मैं साइन ऐसे करता हूँ S A U R A B H, तब बोर्ड मुझे रिजेक्ट कर देगा और मुझे बाहर कर देगा, मेरा Form reject कर दिया जाएगा। सिग्नेचर हमेशा कैपिटल से आप स्टार्ट करो और स्मॉल को आप उसमें इंक्लूड करते हुए आप अपने सिग्नेचर को कंप्लीट करो, या फिर आप हिंदी में सिग्नेचर कर सकते हो। तो ये रही तीन बेसिक बातें जिनको आपको रखना है बहुत अच्छे तरीके से ध्यान। अगर आप करते हैं ये तीन गलतियां polytechnic प्रवेश परीक्षा फॉर्म भरते टाइम, तब आपका फॉर्म हो जाएगा रिजेक्ट और आपने जो सपने सोच रखे हैं अपने आप को उड़ाने का, अपने घर को संवारने का, अपने माँ बाप के प्रति अपना कर्तव्य निभाने का, तो उस कर्तव्य में थोड़ा सा आपको झटका लग सकता है। तो फिर से मैं रिपीट करूंगा, polytechnic प्रवेश परीक्षा 2024 की फ्री तैयारी, important question, daily life class, सरकारी कॉलेज पक्का मिलेगा दोस्त हमारे साथ। नमस्कार, video कैसा लगा जरूर बताएं, channel को subscribe करना ना भूलें। टेक केयर, thank you प्यारे दोस्तों, Learning Day परिवार से आप जुड़े, बहुत बहुत शुक्रिया।